तो इस वीडियो में चर्चा करेंगे attack on titan के सीजन 4 के पार्ट 2 के एपिसोड 7 सनसेट के बारे में। तो काफी लंबा इंट्रोडक्शन हो गया, खैर मुद्दे पर आते हैं। इस एपिसोड में हमें देखने को क्या मिलता है भाई, इसके अंदर थोड़ा बहुत हमें बैकग्राउंड या फिर कहें कि पास्ट दिखाया जाता है Annie का, क्योंकि Annie अब जाग चुकी है, यानी फीमेल टाइटन अब जाग चुकी है। तो मुझे उम्मीदें थी कि भाई ये जब जागेगी कुछ ना कुछ तो इसका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल हमें अगले ही एपिसोड में देखने को मिलेगा, लेकिन अभी वो इतना स्ट्रॉन्ग इसका रोल नहीं दिखाया गया। मे बी आने वाले एपिसोड में हमें देखने को मिल जाए। इस वाले एपिसोड में उसकी पास्ट ही दिखाया गया कि वो यहां पर इस आइलैंड पे कैसे आई, क्यों आई, उसको किसने ट्रेनिंग दी, उसका जन्म, सारी चीजें जो इसके अंदर दिखाई जाती हैं, थोड़ा वो उसके बारे में बताया भी जाता है। वो इतना पत्थर दिल क्यों बनी, उसको ऐसी ट्रेनिंग दी गई, तो ये चीजें हमें Annie के बारे में जानने को मिलती हैं। थोड़ा बहुत उसका बैकग्राउंड हमें दिखा दिया जाता है। साथ ही साथ जैसे एरन निकल पड़ा है रंबलिंग, जैसे इसमें दिखाया जाता है ना कि पैरों के नीचे भैया अब सब कुछ कुचल देंगे जितने भी ये मिलियंस ऑफ टाइटन निकले हैं इन दीवारों को तोड़कर, तो यहां पर वो पूरी दुनिया को खत्म करने निकल पड़ा है। यहां पर कुछ लोग उसके समर्थन में हैं, उसके विरोध में भी हैं। जैसे मैंने कहा था, देखिए कोई भी इंसान कोई काम करता है उसके दोनों पक्ष निकल कर आएंगे, एक पक्ष एक विपक्ष। तो यहां पर दोनों जो लोग कह रहे हैं कि हाँ कुछ लोगों को सेक्रीफाइस करना पड़ता है, ये इंसान अब हमारे लिए ही कर रहा है, तो ये सब चीजें हमें इसके अंदर देखने को मिलते हैं। यानी इस सेवंथ एपिसोड में इतना हाइप था ही नहीं, क्या कह सकते हैं कि इस एपिसोड को या तो जानबूझकर ठंडा रखा गया है, थोड़ी सिचुएशन को ठंडा करने के लिए, भैया काम डाउन हो जाओ, हमने इतने छह एपिसोड तक बहुत ज्यादा हाइप क्रिएट कर दी है, अब थोड़ा सा सिचुएशन को नॉर्मलाइज कर देते हैं, थोड़े टाइम बाद फिर से इसको हाइप क्रिएट फिर से करवा देंगे। तो मुझे ऐसा फील हुआ, क्योंकि इसमें ज्यादा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है इस एपिसोड के अंदर, जैसा मैंने फील किया। बस थोड़ा बहुत दिखा दिया गया इन लोगों के बारे में, वो कैसे सिचुएशन को हैंडल कर रही हैं, लोगों के मत क्या हैं, या Annie की भी थोड़ी बहुत स्टोरी इसमें दिखाई जाती है। यहाँ पर आर्मीन भी कह रहा है कि जैसे अराजकता फैल गई है, कोई भी कंट्रोल करने वाला नहीं है, तो आर्मीन कहता है कि अब मैं क्या करूं यार, मुझे क्या पता क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, मिकासा को ऐसे कह रहा होता है, तो बात उसकी भी सही है। खैर वो एक छोटा मोटा काम करने निकल जाता है फाल्को को बचाने के, यार कुछ नहीं है तो कुछ कर ही लेते हैं। तो यहां जो सिचुएशन बनती है एक अराजकता की, यानी कंट्रोल करने वाले कोई भी अथॉरिटी यहां पर रही नहीं है। तो आने वाले एपिसोड में लग रहा है कि हाँ बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। और जब ये एपिसोड खत्म भी होता है तो लास्ट में दिखाया जाता है कि लीवाई भाई साहब काफी टाइम से वेट था लीवाई का कि भाई कब आएगा ये इंसान, क्योंकि इसका अभी तक कोई स्ट्रॉन्ग रोल अभी आया नहीं है, या फिर कहें कि मेकर्स ने बचा के रख रखे कि भाई रुको जरा, थोड़ा इसको ठीक हो जाने दो, फिर हम इसको मैदान में कूदाएंगे। तो लास्ट में वो दिखाया जाता है। खैर लीवाई जब ठीक होगा, ये किसका साथ देगा किसका नहीं देगा, ये तो आने वाले एपिसोड में ही पता चलेगा। जो मोस्ट प्रोबेबली ऐसा फील हो रहा है कि ये एरन को रोकेगा। अब ये भी काफी एक सवाल खड़ा हो रहा है दिमाग में बार बार कि यार ये एरन को क्या मार दिया जाएगा, क्योंकि जिस तरीके की उसकी मानसिकता है कि वो पूरी दुनिया को खत्म कर देगा सिर्फ अपने लोगों को बचाने के लिए। अब देखो यार एरन के ऊपर भी बहुत कुछ बीता है, उसके पर्सपेक्टिव से बात करें तो उसने भी बहुत कुछ देखा है, उसने देखा है कि बाहर के लोग नहीं सुधरने वाले हैं, वो बात करने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है। तो ये आने वाले टाइम में ही देखने को मिलेगा क्या उसका हृदय परिवर्तन हो जाता है क्या। अब जैसे कि आर्मीन बचाने निकला है फाल्को को, वही कहीं ना कहीं शायद गाबी की मदद से सिचुएशन को कंट्रोल किया जा सके, कहीं ना कहीं ये कड़ी बन सके। तो कुछ चीजें जो है यहाँ पर दिखाई गई हैं, थोड़ी मोटी छोटी मोटी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। लेकिन ये एपिसोड जैसे मैंने कहा थोड़ा सा लो लेवल का है, जितना हम प्रीवियस एपिसोड के कंपैरिजन में बात करें, जैसे छह एपिसोड हमने देखे हैं, इसमें थोड़ी बहुत हाइप कम कर दी गई है। जैसे मैंने कहा ना, मेकर्स ने शायद ये जानबूझकर किया है कि भाई बहुत हुआ, इतनी मार धाड़ हो गई है, इतने लोगों को मार दिया, थोड़ा सिचुएशन को ठंडा हो जाने दो, फिर से दोबारा से स्टार्ट करते हैं। तो शायद ये जानबूझ करो, फिर भी एपिसोड तो देखना बनता ही है। तो मुझे तो ठीक ठाक लगा, आप लोगों को कैसा लगा प्लीज कमेंट कर देना कि आप लोगों को कैसा लगा है, और आने वाले एपिसोड के बारे में आपकी क्या राय है। साथ ही साथ अगर मांगा पढ़ रखी है तो जैसे मैं अपने हर एपिसोड या फिर अपनी हर वीडियो में कहता हूं कि भाई देखो, जिन्होंने मांगा पढ़ रखी है वो दूर ही रहना, क्योंकि मैं अपना इंटरेस्ट खराब नहीं करना चाहता, और वास्तव में काफी ज्यादा इंटरेस्ट बना हुआ है, भले ही ये थोड़ा सा कम इंटरेस्टिंग रहा हो, लेकिन फिर भी देखने में अच्छा लगा है। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।